हाँ जय माता दी। और सुनाब आप सभी कैसे हो? मैं उम्मीद करता हूं आप लोग सही सलामत से होंगे। अम्मा भगवती से यही कामनाएं करता हूं आप लोग जिधर भी रहो उधर खुश रहो। चले दोस्तों, तांत्रिक ओझा सोखा भागता गुनी टोनही डैया आपका मंत्र या कोई भी इष्ट का जब बंधन जब कर देता है तो उस समय ये जो मंत्र मैं बता रहा हूं भाई वो प्रयोग करिए। जो भी चीज का बंधन किया है, मंत्र का बंधन किया है या आपका इष्ट भगवती का बंधन किया है, तो उसी समय हमेशा के लिए छुटकारा उसको मिल जाएगा। क्योंकि इतना ये चमत्कारी मंत्र है, हमारे ग्रामीण क्षेत्र का मंत्र है और स्वयं सिद्ध है। बशर्ते बाद दिवाली को पंचमी, सप्तमी और नवमी को क्या करना है, ये जो मंत्र मैं बता रहा हूँ ये मंत्रों को सिर्फ एक सौ आठ आठ बार आहुति देना है, ठीक है। और क्या करना है, दिवाली के समय सिर्फ एक रात्रि में क्या करिए कि ये मंत्र जो होता है वो सीधी कर सकते हो, ठीक है। अमावस्या जब पड़ता है, दिवाली माने दिवाली के समय अमावस्या पड़ता है, उस समय ये मंत्र जो बता रहा हूँ ये मंत्रों का जब सिर्फ एक सौ आठ बार आहुति दे देते हो तो हमेशा के लिए ये मंत्र सीधी हो जाएगा। क्योंकि ये मंत्र सोचेंगे कि ये मंत्र का कौन सा अवस्था हम प्रयोग करूं या कब करूं। जैसे मान के चलो हम लोग जाते हैं कहीं पे झाड़ फूंक करने, तो उधर डैया जो रहता है या टोनमत लाइन से जो भी डाइन रहती है या टोना ही रहती है, तो वो जानती है कि हाँ कि ये जब आया है इसके पास इस भगवती का कृपा है, माँ भगवती का कृपा है, ये ठीक कर देगा। तो उससे पहले जो अपना जो दिमाग रहता है वो साधक के ऊपर चलाती है, ठीक है। क्योंकि वो सोचती है कि मान के चलो कि इसका जो भी इष्ट है, जो कार्य करने वाला, जो भी माँ भगवती के वो साधना किया, उसको सिद्धि किया, वो या आपके पास जो भी मंत्र तंत्र है, उस समय क्या करती है कि वो बंधन कर देती है, किलित कर देती है। आप कोई भी कार्य जब करते हो तो उसमें सफलता आपको नहीं मिल पाता है, ठीक है। तब वैसा अवस्था आप लोग का जब साथ में जब होगा तो ये मंत्र उस समय आप लोग का भाई काम लगेगा। बहुत चमत्कारी मंत्र है, ठीक है। सिर्फ नवरात्रि के समय में इसका कोई लंबा विधि विधान नहीं है, कोई इसमें ढोंग पखंड करने का जरूरी नहीं है। और कोई और साधक चाहता है कि मेरा इष्ट भगवती पहले मुझसे बात करती थी या सपन के माध्यम से कोई भी ऐसा बात बताती थी या मुझे दिखती थी, और क्या होता है कोई कोई साधक ऐसा बोलता है कि मेरा मंत्र कार्य नहीं जब कर रहा है, पहले कार्य कर रहा था अभी नहीं कर रहा है, तो भाई आपका ये मंत्र प्रयोग आपके ऊपर करिए, हंड्रेड परसेंट देखो वो चीज से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा। बोलोगे कि ये मंत्र का प्रयोग कैसा करूं, ठीक है। तो देखिए जैसे मान के चलो झाड़ फूक जा रहे हो करने, आ उधर कोई टोना ही या डैया जो रहता है, ओझा सोका भगत गुनी जो भी रहता है, आपके ऊपर प्रयोग जब कर देता है, मंत्र तंत्र आपको बंदिश कर देता है या किलित जब कर देता है, तो अपने पैर का मिट्टी उठाना है। पैर का मिट्टी उठाकर सिर्फ सात बार आपको क्या करना है कि ये मंत्र को उच्चारण करना है, पढ़ना है। आप पढ़ कर फिर क्या करना है कि बोलना है कि हे माँ, मैं आपका शरण में हूं, आज देखिए मैं आया था जल कल्याण करने के लिए, मेरा ही साथ में कोई टोना ही डायन सोखा ओझा भक्ता गुनी जो भी, ठीक है, तो मेरा मंत्र मंत्र को बंधन बंधन कर दिया है, किलित कर दिया, इससे मुझे माता छुटकारा दिलाइए, ठीक है। पढ़ कर सिर्फ फूक दोगे उसी समय आपका जो भी इष्ट था या जो भी मंत्र तंत्र बंदिश हुआ है हमेशा के लिए भाई खुल जाएगा, उसको मुक्त हो जाता है। क्योंकि ये जो मंत्र मैं बता रहा हूं भाई बहुत बड़ा मंत्र है, छोटा मंत्र नहीं है, कहीं ढूंढने पर भी नहीं मिलेगा। आइए जो भी ये लाइन में जो भी मेरा साधक है, साधिकाएं हैं, जो भी तांत्रिक ओझा सोखा भगत गुणी है, तो भाई आप लोग का जो मंत्र मैं बता रहा हूँ ये मंत्र आपका जीवन में कार्य आने वाला है। आज नहीं आएगा, दस दिन के बाद आएगा, दस दिन बाद नहीं आएगा, छह महीने का बाद आएगा, साल भर का बाद आएगा, लेकिन आएगा। क्योंकि देखो डाइन और सोखा ओझा भगत में जब लड़ाई जब हो जाता है मंत्र का माध्यम से, ये अपना प्रयोग करता है, वो अपनी प्रयोग करती है, ठीक है। उस समय हम लोग का ऐसा गुण के पता नहीं चलता है कि मान के चलो जब बंदिश जब वो कर देती है तो हम लोग सिर्फ प्रयोग करते हैं, लेकिन वो भाई कार्य नहीं करता है, ठीक है। हमारे ग्रामीण क्षेत्र का जो टोना ही जो रहती है ना, ऐसा ही ज्यादा करती है। ऐसा करो ना कि उसके ऊपर मैं प्रयोग ये कर देता हूँ, उसका जो भी तंत्र विद्या है वो कार्य नहीं करेगा, मैं अपना प्रयोग करके फिर उसको समाप्त कर दूं, ठीक है। तो वो अवस्था में भी आया भाई ये जो मैं मंत्र बता रहा हूँ वो कार्य आएगा, ठीक है। बशर्ते बात देखिए, मंत्र जो होता है मंत्र को पहले सुन लीजिए, उसके बाद में आप लोग का फिर मैं आप लोग का समझाऊंगा थोड़ा सा बात, ठीक है। थोड़ा सा बात इसमें छूट रहा है, मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो सुन लीजिए मंत्र, थोड़ा ध्यान से सुन लीजिए, क्योंकि मंत्र में थोड़ा सा भी त्रुटि होगा या थोड़ा सा मिसिंग होगा या मिस्टेक होगा तो मंत्र भाई कार्य नहीं करेगा। इसलिए मैं बोलता हूं दो मंत्र सीखो, एक मंत्र सीखो, लेकिन अच्छे तरीके से सीखो। सीख लोगे तो आपको जीवन में तो कम से कार्य आएगा ना, क्योंकि आप लोग बहुत सारे ऐसा तंत्र विद्या के ऊपर पड़ जाते हैं, इतना मुझे चाहिए, इतना से आप लोग का पेट नहीं बढ़ता, लेकिन जितना है भाई उतने में संतुष्ट रखिए अपने आत्मा, अपने इच्छा को। फिर भी आपको संतुष्ट जब नहीं मिल रहा है तो कोई अच्छे गुरु का पकड़िए आपके आसपास में। ये नहीं बोल रहा हूं कि मुझे पकड़िए, आपके आसपास में जो भी तंत्र लाइन जब करता है या मंत्र जो भी वो करता है उसके पास जाकर भाई ऐसे ही गुण उसके पास भी सीख सकते हो, ठीक है। तो मंत्र सुन लीजिए, मंत्र में क्या करता है मैं बोल देता हूँ, ठीक है। काली काली महाकाली ब्रह्मा के बेटी इंदिरा के साली, खोले तांत्रिक विद्या चले हाली हाली, दाहिने मारे ढोल कणे कण, जब तब मंत्र शक्ति बोल, दोहाई ईश्वर महादेव गौरा पार्वती के सतगुरु का बंदो पार। स्क्रीन पर स्क्रीन पर भी ऊपर देख लीजिए, उसमें भी आप लोग का मंत्र दिया गया था, ठीक है। तो एक बार और मैं बोल देता हूं ताकि आप लोग का अच्छे तरह से समझ में आ जाए, ये मंत्र थोड़ा सुन लीजिए, ठीक है। काली काली महाकाली ब्रह्मा के बेटी इंदिरा के साली, खोले तांत्रिक विद्या चले हाली हाली, दाहिने मारे ढोल कणे कण, जब तप मंत्र शक्ति बोल, दोहाई ईश्वर महादेव गुरु पार्वती दोहाई सतगुरु का बंधु पार, ठीक है। मंत्र यही है भाई, एकदम छोटा सा मंत्र है, ठीक है। हाँ, ये मंत्र को चाहते हो कि और शक्तिशाली करना, मैंने चाहते हो ना कि देखो सबसे पहले भाई कोई भी विद्या सीखने के लिए वो मंत्र तो क्या होता है, जागृत हो जाता है, ठीक है, लेकिन उसमें ऊर्जा जो होता है जितना अगले आदमी के लड़ने का माने बराबर जब नहीं होता है तो हमारे विद्या जो होता है एकदम फीका पड़ जाए, अनिश पड़ जाए, उसका बीच रहता है, तो उस समय भाई कार्य नहीं करता है। लेकिन ये जो मंत्र ऐसा है, ये मंत्रों को सिर्फ तीन दिन पंचमी सप्तमी और नवमी को इसको सिर्फ आहुति जब दे देते हो नॉर्मल सामग्री से, तो उतने में भाई ये जो मंत्र है मंत्र आपको सीधी हो जाएगा। बशर्ते बात ये मंत्र को क्या करना, पांच दिन जाप भी आपको करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे मान कर चलो मंत्र तो नवरात्रि भर कर लिया, ठीक है, चाहते तो नवरात्रि भर ये मंत्र को जाप करने सबसे पहले आहुति दीजिए, ठीक है, आहुति दीजिए, आहुति देकर फिर क्या करिए कि जाप करिए, फिर भी बेस्ट रहेगा, बहुत अच्छा मंत्र है आपका जीवन में ये कार्य करेगा, आपके हेल्प करेगा, ठीक है। तो यही मैं बताने के लिए आया था, यही प्रक्रिया जो होता है मैं बताया आप लोग का, ठीक है। और आपके आस में जो भी भाई तंत्र विद्या जब सीखता है आसपास में, तो क्या करिए, जो मेरा वीडियो है उन तक भाई शेयर करिए, ताकि ये भी मंत्र और ये भी विद्या को वो भी उनके जानकारी हो, वो सीख ले, ठीक है। मेरा कोई गलत इरादा नहीं, मेरा कोई मकसद नहीं है, लेकिन आप लोग का मकसद है, इरादा है, इसलिए भाई ईंट के जवाब पत्थर से दो, ठीक है। जैसा आदमी मानता है उसको मनाओ, ठीक है, फिर जाकर आपका इच्छा जो होता है तंत्र विद्या पूरा होगा, जैसा भी होगा। हाँ, एक और मैं बात बोल देना चाहता हूँ, जो भी साधक ये नवरात्रि में जब साधना जब करना चाहते हो तो एक महीना के लिए, ठीक है, मेरा ग्रुप में भाई जुड़िए, नवरात्रि में आपको साधना करा दी, करा दिया जाएगा माँ भगवती के कृपा से, जैसा भी आपको सीधी मिलेगा। दो दस बारह पंद्रह ठो ऐसा गुरु के पास जाकर आपका कोई लाभ नहीं हुआ है तो एक बार ये जो भाई है इसको याद करिए, ठीक है। दस बारह पंद्रह बीस ठो गुरु के पास जाकर आ गए हो, आपको पैसा ले लेकर क्या होता है कि वो कुछ भी नहीं देता है, तो भाई ये जो अपने भाई को याद करिए, आपका हर समय साथ देगा, यही मैं बोलूंगा और कुछ नहीं बोल सकता हूं, ठीक है। बशर्ते बात एक महीना के लिए ग्रुप में जब जुड़ोगे तो अच्छे तरह से समझाना पड़ेगा, नहीं तो कितना नहीं बोलता है गुरुजी आप तो निःशुल्क साधना नवरात्रि में करवाना जब चाहते हो तो मुझे भी बताइए। तो देखिए भाई निःशुल्क साधना तो होने के लिए होगा, लेकिन नवरात्रि भर आपको साधना में उस समय करवाया जाएगा और नवरात्रि में कोई भी मिस्टेक हो जाएगा, मुझसे जब बात नहीं होगा तो फिर भाई आप तो जाओगे। इसलिए भाई धोखा देने वाला मैं कार्य नहीं करता, इसलिए मैं बोलता हूं कि नवरात्रि भर आप ग्रुप में जब जुड़ते हो तो हर रोज मैं बात करूंगा आपसे, और मेरा जो ध्यान रहेगा सीधे आपके ऊपर रहेगा, इसलिए मैं बोलता हूं। नहीं तो अपने मन से जब करना चाहते हो भाई, मैं बहुत सारा ऐसा साधना भी दिया हूं मेरा यूट्यूब चैनल apan deshi gyan पे, ठीक है, और बहुत सारा ऐसा तंत्र विद्या मैं बता दिया हूं ताकि आपका जीवन में वो मंत्र और तंत्र का जब प्रयोग करते हो तो चुटकी बजाकर कोई भी आदमी का मसल सकते हो, इतना चमत्कारी चमत्कारी गुण और मंत्र डाला हूं, ठीक है।
बस शर्ते बाद आप करते हो तो, नहीं तो देख लेते हो छोड़ देते हो, चलो ना बाद में कर लूंगा, तो भाई वो आपका घाटा हो रहा है, ठीक है। क्योंकि आप समय दे रहे हो मेरे वीडियो देखने के लिए, दो मिनट दो या चार मिनट दो, लेकिन थोड़ा ध्यान से सोच लीजिए, समझ लीजिए, फिर आपको फायदा होगा, ठीक है। चलिए आज के लिए मैं इतने में बोलूंगा, ठीक है। कोई भी बात को आप लोग का समझ में जब नहीं आया होगा तो क्या करिए, इधर मेरा नंबर है प्लस नाइन वन चौरानवे तीस छब्बीस तीस चौवन, ये नंबर पे क्या करिए व्हाट्सअप सेव करना है, सेव करके क्या करना है, अपने जो भी समझ में बात जब नहीं आया है तो वॉइस करके व्हाट्सअप पर छोड़ दीजिए, और छोड़ने के बाद फिर आप लोग का समझ में आएगा, मैं बता दूंगा इधर से, ठीक है। नवरात्रि में जो भी शिष्य जब आना जब चाहते हो मुझसे मुलाकात करने के लिए या गुरु दीक्षा लेने या कोई भी ऐसा तंत्र विद्या सीधी करने के लिए, तो भाई अपना अपना जो नाम होता है सबसे पहले लिखाना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद में आप लोगों का कोई भी ऐसा तंत्र विद्या बताया जाएगा, आपको बुलाया जाएगा, ठीक है। बशर्ते बाद नाम लिखाना पड़ेगा। जब तक ले भाई नाम नहीं लिखाते हो जब तक ले आने का कोई जरूरत है, मेरा पास कोई सिस्टम नहीं रहेगा, ठीक है। ये सिस्टम से जब चलते हो, अपना जो नाम होता है नाम जब लिखा देते हो तो हर सिस्टम आपके लिए मैं करूंगा और लागेगा मेरा सिस्टम, ठीक है। तो यही मैं बात बोलूं और कुछ नहीं बोल सकता, ठीक है। चलिए आज के लिए मैं इतने बोले, अभी चलता हूँ। जय माता दी, जय हो टहरी माई।